Hello students, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम class 4 English Grammar का टॉपिक Prepositions करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट मैं आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझाऊंगी, तो स्टूडेंट्स इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आप class 4 English Grammar का, क्लास 4 मैथ्स का, क्लास 4 साइंस या क्लास 4 सोशल साइंस का कोई भी चैप्टर समझना चाहते हैं तो हमारे Learning Notebook चैनल पर जरूर जाएं। वहां हमने इन सभी सब्जेक्ट्स के सारे चैप्टर्स कवर करे हुए हैं। So let's see what all topics we are going to cover today in this video. First, we will understand what is preposition. फिर हम सीखेंगे टाइप्स ऑफ Prepositions, जिसमें आता है preposition of place, preposition of time and preposition of movement. और फिर आखिरी में स्टूडेंट्स मैं आपके साथ करूंगी एक practice exercise. So let's start with our first topic and understand what is preposition. Preposition is a word which shows relation between noun or pronoun and some other words in a sentence. तो preposition students वो words होते हैं जो relation show करते हैं किन के बीच में, noun या pronoun और जो बाकी words हैं sentence के उनके बीच में relation show करते हैं। Example से समझते हैं इन्हें। The books are in the bag. तो इस सेंटेंस में स्टूडेंट्स जो इन है वो एक Preposition है। अब अगर सपोज करो मैं ये इन हटा दूं, ठीक है, तो सेंटेंस क्या रह गया, the books are the bag. ये कोई सेंटेंस हुआ? क्या हमें ये समझ में आया कि जो बुक्स हैं वो बैग के अंदर हैं या बैग के बाहर हैं? नहीं ना। जैसे ही मैंने इधर इन लगा दिया हमें समझ में आ गया कि बुक्स जो हैं वो बैग के अंदर हैं। तो ये जो इन है इसने एक रिलेशन शो करा है बुक्स और बैग के बीच में। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, she wash the clothes with soap. तो इस सेंटेंस में जो ये विद है ये Preposition है, ठीक है। अब अगर थोड़ी देर के लिए मैं ये विद हटा दूं तो सेंटेंस क्या रह गया, she wash the clothes soap. अब ये नहीं समझ में आ रहा कि उसने सोप के साथ कपड़े धोए हैं या सोप के बिना कपड़े धोए हैं, ठीक है, पर विद लगाते ही हमें ये समझ में आ गया कि उसने सोप के साथ कपड़े धोए हैं। तो स्टूडेंट्स ये जो Preposition है विद, इसने रिलेशन एस्टैब्लिश किया है, रिलेशन शो किया है, ठीक है। तो ये काम होता है Prepositions का।
अब हम कुछ कॉमन Prepositions देखते हैं जो हम सब अगर न्यूज़पेपर या बुक रीड करते हैं तो वो हमें दिखती है, पर हमें पता नहीं होता कि ये Prepositions हैं। कौन सी है ऐसी Prepositions? Common Prepositions? In, for, at, from, with, to, after, across, among, before, besides, during, from, inside, near, of, towards, up, with. ये सभी बहुत ही कॉमन Prepositions हैं। ये हम अगर बात भी करते हैं ना, हम जब भी यूज करते हैं इनको। अब हम सीखेंगे types of Prepositions. Prepositions are classified into following types. तो स्टूडेंट्स, Prepositions तीन टाइप की होती हैं: preposition of place, preposition of time and preposition of movement और direction. Let's understand each one of these types one by one. सबसे पहले हम सीखेंगे preposition of place. Prepositions which tell us place or position are called preposition of place. तो ऐसी Prepositions जो हमें जगह या उसकी पोजीशन बताती हैं उन्हें कहा जाता है preposition of place. ऐसी कौन सी Prepositions होती हैं? At, on, in, above, below, behind, between, under, from. ये सभी preposition of place हैं। ये हमें जगह या पोजीशन बताती हैं। Let's understand this with the help of few examples. We are at the mall. तो यहाँ पे इस सेंटेंस में जो ये at है ये preposition of place है, क्योंकि हमें बता रही है कि हम कहाँ हैं, मॉल में हैं। ठीक है। The book is on the table. अब यहाँ पे ऑन जो है, ये जो preposition है ये बता रही है कि बुक जो है वो टेबल पर है, टेबल के ऊपर है। ठीक है, तो ये preposition of place है। इसी तरह से the chain is in the jewellery box. जो चेन है वो ज्वेलरी बॉक्स के अंदर है, इन उसके अंदर है, तो ये जो इन है ये भी preposition of place है। स्टूडेंट्स, ये तीनों Prepositions at, on, in ये थोड़ी कंफ्यूजिंग होती है, ये समझ नहीं आता कि कौन सी कहाँ पे लगाएं। तो ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में समझाती हूँ। अभी फिलहाल मैं आपको ये जितनी preposition of place हैं ये एक एक करके बताती हूँ कि ये कहाँ यूज होती है। तो ये preposition of place समझाने के लिए स्टूडेंट्स मैं ले रही हूँ एक बॉक्स और एक बॉल। ठीक है, तो पहली preposition है in, in the box. In जो है ये हमें बता रही है कि ये जो बॉल है वो बॉक्स के अंदर है। ठीक है, इन द बॉक्स यानी बॉल बॉक्स के अंदर है।
Next preposition of place देखते हैं, ऑन द बॉक्स। अब ये जो ऑन इधर लग गया है तो ये बता रहा है कि जो वो बॉल है वो बॉल बॉक्स के ऊपर है। ठीक है, देख रहे हो यहाँ पे। अब ये भी याद रखिए, जब हमने ऑन यूज किया तो यानी वो जो बॉल है वो बॉक्स को टच कर रही है, बिल्कुल उसके ऊपर रखी हुई है। Next preposition of place under, under the box. अब यहाँ पे जो ये बॉल है वो बॉक्स के नीचे है, तो ऐसी जगहों पे हम अंडर यूज करते हैं। Next, next to the box. तो यहाँ पे Preposition है नेक्स्ट टू, इसका मतलब है कि ये जो बॉल है वो बॉक्स के पास रखी हुई है। जैसे कि हम बोलते हैं you are sitting next to your friend, तो आप अपने फ्रेंड के बिल्कुल पास में बैठे हो, उसके साथ बैठे हो, तो नेक्स्ट टू वहाँ यूज होता है। नेक्स्ट Preposition है बिहाइंड द बॉक्स। तो यहाँ पे Preposition है बिहाइंड, जिसका मतलब होता है पीछे। तो ये जो बॉल है वो बॉक्स के पीछे है। फिर है in front of the box. तो Preposition क्या हुई? इन फ्रंट ऑफ। या इसका मतलब हुआ कि जो वो बॉल है वो बॉक्स के आगे है, इन फ्रंट ऑफ उसके आगे है। फिर हमारे पास है बिटवीन द बॉक्सेस। बिटवीन यानी बीच में। अब बिटवीन यूज करने के लिए दो चीजों की जरूरत होती है, जैसे कि यहाँ पे दो बॉक्सेस हैं, उनके बीच में बॉल। अबव द बॉक्स, यहाँ पे Preposition है अबव। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Preposition है, इसे ध्यान से सुनिए। देखिए ये जो बॉल है, देख रहे हैं आप बॉल को, ये बॉल जो है वो बॉक्स के ऊपर है, ये वर्टिकली बॉक्स के ऊपर है पर बॉक्स को टच नहीं कर रही। तो ये फर्क होता है स्टूडेंट्स अबव और ऑन में। यहाँ पे ऑन में मैंने आपको बताया कि जो बॉल है वो बॉक्स को टच कर रही है, उसके ऊपर है और टच कर रही है। पर अबव का मतलब है कि वो बॉक्स के ऊपर है, वर्टिकली ऊपर है, पर बॉक्स को टच नहीं कर रही। अब अगली Preposition देखते हैं, वो है बिलो, बिलो द बॉक्स। तो इसको देखिए इमेज को, यहाँ पे जो ये बॉल है वो बॉक्स के नीचे है, बिलो यानी नीचे। पर फिर से ये बात समझनी जरूरी है कि बिलो का मतलब है कि वो चीज नीचे तो है पर वो टच नहीं कर रही दूसरी चीज को। देखिए गैप है दोनों के बीच में, ये टच नहीं कर रही, वर्टिकली नीचे है बॉल बॉक्स के पर उसको टच नहीं कर रही।
अगली Preposition है far from. Far from the box, इसका मतलब है फार यानी दूर, तो यानी फार फ्रॉम द बॉक्स यानी जो बॉल है वो बॉक्स से दूर है, जैसे यहाँ पे हमें दिख रही है, यही मतलब है इसका। तो among the boxes, among the boxes. अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे Preposition है अमंग, तो अमंग हम जब यूज करेंगे जब वो जो चीज है वो एक से दो से ज्यादा है। जैसे कि यहाँ पे बॉक्सेस देखिए, ये बॉक्सेस कितने हैं, ये बॉक्सेस चार हैं और बॉल उन बॉक्सेस के बीच में है। तो देखिए बिटवीन द बॉक्सेस और अमंग द बॉक्सेस में यही फर्क है। बिटवीन द बॉक्सेस हम दो चीजों के लिए यूज करेंगे। ऊपर देखिए इधर, यहाँ पे दो बॉक्सेस थे, जब मैंने बिटवीन बोला तो इसका मतलब है कि दो बॉक्स हैं और उसके बीच में एक बॉल है, पर यहाँ पे दो से ज्यादा बॉक्सेस हैं इसलिए हमने अमंग यूज किया है। तो ये मैंने आपको समझाया है इधर कि Preposition of place जो होती हैं उन सभी Prepositions का एक्चुअल में मीनिंग क्या होता है। अब मैं आपको समझा रही हूँ एट, इन और ऑन। ये जो तीनों Prepositions हैं इनमें डाउट होता है बहुत से स्टूडेंट्स को, पर एक बात याद रखिए कि ये तीनों आपको अच्छे से समझ आएँगी धीरे-धीरे प्रैक्टिस के साथ। तो इन पे खूब प्रैक्टिस करनी है Prepositions पे आपको। In general we use at for a point. तो जो ये एट Preposition है ये हम यूज करते हैं जब हमें किसी पर्टिकुलर पॉइंट को रेफर करना है। अब वो पॉइंट क्या हो सकता है? वो पॉइंट एग्जैक्ट एड्रेस हो सकता है, स्पेसिफिक लोकेशंस हो सकती हैं। एग्जैक्ट एड्रेस जैसे, जैसे कि मैं एक एग्जांपल देती हूँ, I live in Mumbai at 26 Citizen Apartment Vadodara. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे Preposition मैंने सबसे यहाँ पे यूज करी है एट। क्यों यूज करी एट? क्योंकि मैं एग्जैक्ट एड्रेस को रेफर कर रही हूँ, जो एक पॉइंट है, एग्जैक्ट एड्रेस को पॉइंट कर रही हूँ कि मैं मुंबई में रहती हूँ इस एड्रेस पर, ठीक है। ऐसे ही स्पेसिफिक लोकेशन अगर कोई है, जैसे कि बस स्टॉप हो गया, I am waiting at the bus stop, तो यहाँ पे हमने एट Preposition यूज करी है क्योंकि हम एक पर्टिकुलर पॉइंट को रेफर कर रहे हैं, स्पेसिफिक लोकेशन जैसे कि बस स्टॉप। नाउ नेक्स्ट है इन। इन हम यूज करते हैं फॉर एन एनक्लोज्ड स्पेस, जैसे कि रूम के लिए, I am in a room, तो रूम क्या है? एक एनक्लोज्ड स्पेस है। इसी तरह अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया the ball is in the box. Box क्या है? एक एनक्लोज्ड स्पेस है, तो वहाँ हमने यूज किया इन। और इन यूज होता है when we are referring to large cities, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, पेरिस। हम जब इन सब के बारे में बात करते हैं, जब भी हम इन लिखते हैं, हम बोलते हैं आई लिव इन मुंबई, ऐसे नहीं बोलेंगे आई लिव एट मुंबई, नहीं, वो गलत है, ठीक है। अब तीसरी Preposition है ऑन। ऑन हम यूज करते हैं when we want to refer to a surface.
For example, the book is on the table. Book किस पे है? टेबल पर है। तो सरफेस रेफर करी है, टेबल की सरफेस को हम रेफर कर रहे हैं कि बुक टेबल पर है। Now let's see more examples for at, in and on. अब एट मैंने बताया कि पॉइंट को जब हम रेफर करते हैं, तो जैसे कि at the corner, at the bus stop, at the door, at the top of the page, at the end of the road, at the entrance, at the cross roads, at the front desk. तो यहाँ पे ये सभी क्या कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर पॉइंट को रेफर कर रहे हैं। तो जब हमने यूज करा है एट। अब इन मैंने बताया आपको एनक्लोज्ड स्पेस के लिए यूज करते हैं और लार्ज सिटीज के लिए। देखिए examples, in the garden, in London, in France, in a box, in my pocket, in my wallet, in a building, in a car. अब नेक्स्ट ऑन हम रेफर करते हैं सरफेस के लिए, तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। On the wall, on the ceiling, on the door, on the cover, on the floor, on the carpet, on the menu, on a page. ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब मेरे को यकीन है कि आपको समझ में आ गया होगा कि इन तीनों में क्या डिफरेंस होता है। Let's see some more examples जहां पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, ऐसे कुछ और एग्जाम्पल्स मैं दिखा रही हूँ। हम एट कहाँ और यूज करते हैं? At home, at work, at school. अब मैं ये स्कूल वाला आपको ये और समझाना चाहूंगी। अब सपोज करो आप कह रहे हो आई एम एट स्कूल, तो इस सेंटेंस का मतलब हुआ कि आप अभी फिजिकली स्कूल में प्रेजेंट हो, स्कूल के अंदर हो आप, जब आपने ये बोला। अगर आप बोले I am in school, at की जगह अगर आपने इन यूज करा तो इस सेंटेंस का मतलब हो जाता है कि आप स्कूल जाते हो, आप स्कूल गोइंग किड हो, आप स्कूल जाते हो, पर ये जरूरी नहीं है कि उस टाइम आप स्कूल के अंदर हो। ठीक है, तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है एट स्कूल और इन स्कूल में। इसी तरह से एट यूनिवर्सिटी, एट कॉलेज, ठीक है, तो ये सब एक जैसे होते हैं। ये at the top, at the bottom, तो ये और एग्जाम्पल्स मैंने दिए हैं जहां पे हम एट यूज करते हैं। अब नेक्स्ट इनके एग्जाम्पल्स देखते हैं। इन मैंने आपको बताया था कि हम यूज करते हैं जब हम रेफर कर रहे हो किसी एनक्लोज्ड स्पेस को या कोई लार्ज सिटी ऐसे, सही है। तो इधर हमने इन देखिए कहाँ कहाँ यूज किया है, in a car, in a taxi, in a helicopter, in a boat, in a lift, in the newspaper, in the sky. तो इन तो यूज करना काफी आसान है, हम जल्दी से इन यूज कर लेते हैं। पर अब बात बनती है कि हम इन यूज करें या ऑन यूज करें, specially in means of transport के लिए। क्या मैं इन अ कार बोलूं या ऑन अ कार बोलूं? ठीक है, तो अब ऑन के एग्जांपल्स देखिए। On a bus, on a train, on a plane, on a ship. तो स्टूडेंट्स ऑन हम यूज करते हैं उन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के लिए जिन्हें हमें बोर्ड करना पड़ता है। देखिए ये बस, ट्रेन, प्लेन, शिप, इन सबको हमें बोर्ड करना पड़ता है, इसलिए हम उनके आगे ऑन लगाते हैं। तो ध्यान रखिए आप कभी भी इन अ बस नहीं बोलेंगे या ऑन अ कार नहीं बोलेंगे, वो टोटली रॉन्ग है। अब और एग्जांपल्स बताती हूँ ऑन के। On a bicycle, on a motor bike. अब ये जो बाइसिकल है, मोटर बाइक है, इनके ऊपर आपको बैठना पड़ता है, ये कोई एनक्लोज्ड स्पेस नहीं है कि आप अंदर जाके बैठ गए उसके, ठीक है। ये भी एक तरीके से बोर्ड करना पड़ता है, उसके ऊपर बैठना पड़ता है। इसी तरह से on a horse, on an elephant, ठीक है, ये भी ऑन ही यूज होएगा इधर। Then on the radio, on the television, फिर on the left, on the right, on the way, I am on the way. तो ये सब मैंने आपको और एग्जांपल्स देने की कोशिश करी है जो कंफ्यूजिंग होते हैं हमारे लिए, हम गलत Prepositions जहां यूज करते हैं। पर अब मैंने आपको बताया है कि कहां पर एट होएगा, कहां पर इन होएगा और कहां पर ऑन होएगा। अब इन तीनों Prepositions पर मैं आपके साथ कर रही हूं एक प्रैक्टिस Exercise जिससे आपको और क्लैरिटी मिलेगी। Question is, complete the sentences with at, in और ऑन। तो यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस हैं, हमें उनके ब्लैंक्स को फिल करना है using any of these three prepositions. First, you can keep your things dash that chest of drawers. तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे वो कह रहा है कि तुम अपनी चीजें रख सकते हो कहाँ पे, जो चेस्ट ऑफ ड्रॉर्स है। अब ड्रॉर्स क्या है स्टूडेंट्स, ड्रॉर्स एक एनक्लोज्ड स्पेस है, राइट। तो एनक्लोज्ड स्पेस के लिए मैंने आपको क्या बताया, हम क्या यूज करेंगे, इन। तो इधर हमने लिख दिया in. Next, your pen is dash the floor. Floor, floor क्या चीज है, एक सरफेस, राइट। तुम्हारा पेन फ्लोर पर है, ये बताना चाह रहे हैं हम इधर। तो सरफेस के लिए क्या यूज करेंगे, on. Next, we are dash the office already. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स ऑफिस, ऑफिस क्या हुआ, एक स्पेसिफिक लोकेशन हो गई, राइट। और स्पेसिफिक लोकेशन के लिए मैंने आपको बताया था कि हम हमेशा यूज करते हैं at. We are at the office already. Next sentence, why is your dog lying dash my bed. ये तो बहुत सिंपल है, वही चीज है, बेड के ऊपर क्यों लेटा हुआ है भाई डॉग, तो ये सरफेस की बात हो रही है, बेड यानी सरफेस की बात हो रही है, तो यहाँ क्या लगेगा, ऑन।
Next, what are you hiding dash that room. अब रूम, रूम क्या है? एक एनक्लोज्ड स्पेस है, तो हम क्या लगाएंगे इधर? In, right. Then we have I am here dash your door. अब डोर क्या है? डोर भी एक स्पेसिफिक लोकेशन है, एक पॉइंट है, तो हम यूज करेंगे at. I am here at your door. ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया है कि कैसे हम एट, इन और ऑन को यूज करते हैं। Next question is complete the sentences with preposition of place. तो अब यहाँ पे मैं आपको मिक्स्ड Preposition जो प्लेस की है वो करवा रही हूँ। पहला sentence, the cat was hiding dash the door. Options behind और अंडर। तो अब यहाँ पे देखिए लिखा है कैट वाज हाइडिंग, यानी जो कैट है वो छिपी हुई थी कहाँ पे? क्या वो डोर के नीचे छिपी होगी, अंडर द डोर, या डोर के पीछे, बिहाइंड द डोर? बताओ, बिहाइंड द डोर, ठीक है, पीछे। Next, can you see the plane dash the palace. Options above और ओवर। अब जो प्लेन है स्टूडेंट्स, प्लेन काफी ऊपर उड़ता है, राइट, तो अबव आएगा या ओवर आएगा? अबव होता है जो ऊपर हो, काफी ऊंचाई पर, तो हम यहां लिखेंगे above. Next, carrots grow dash the ground, above या अंडर? हमें पता है जो कैरेट्स होती हैं वो ग्राउंड के नीचे ग्रो करती हैं, तो इसके लिए हम यूज करेंगे under, under the ground. Next question, Lakshadweep is located dash India, between या नेक्स्ट टू? अब स्टूडेंट्स देखिए, बिटवीन के लिए दो चीजों के बीच में, तो दो चीजों का लिखा होना जरूरी है, यहां ऐसा कुछ नहीं है, तो इधर हम लिखेंगे next to. Then if you are cold lie dash the blanket, options in या अंडर। अब हम ब्लैंकेट के अंदर नहीं घुसते, इन यानी ब्लैंकेट के अंदर, पर हम ऐसे ब्लैंकेट के अंदर नहीं घुसते, हम ब्लैंकेट को ओढ़ते हैं, तो इसके लिए हम यूज करते हैं under, lie under the blanket. Then the sentence is put the tea bag dash the cup, in the cup या between the cup? Obviously in the cup. ठीक है, तो यहाँ पे ये हमने मिक्स्ड Exercise कर ली है Prepositions of place की। अब स्टूडेंट्स हम आ गए अपने नेक्स्ट टॉपिक पे जो है Preposition of time. तो Preposition of time क्या होता है? Prepositions which tell us when the action takes place are called preposition of time. तो वो Prepositions जो हमें बताती हैं कि एक्शन कब हुआ, कब होगा या कब हुआ था, ये सब चीजें जो बताती हैं Prepositions, उनको कहते हैं Preposition of time.
फॉर एग्जाम्पल ऐसी Prepositions के क्या क्या एग्जाम्पल्स हैं? बिफोर, आफ्टर, भाई Preposition का मतलब हुआ कि पहले हुआ था, बाद में हुआ था। सिंस, कब से हुआ है वो action. Past, for, by, until, around, during, within, at, on, in, ये सभी जो हैं ये सब हैं Preposition of time. अब स्टूडेंट्स इधर आप देख रहे हैं कि ये तीनों Prepositions फिर से इधर आ गई हैं, एट, ऑन, इन। तो ये जो तीनों Prepositions हैं ये Preposition of place के लिए भी यूज होती हैं और ये Preposition of time के लिए भी यूज होती हैं। हमें सेंटेंस के अकॉर्डिंगली इनको यूज करना पड़ता है कि सेंटेंस में प्लेस की बात हो रही है या टाइम की बात हो रही है। तो इन सभी Prepositions को स्टूडेंट्स अभी हम डिटेल में समझेंगे। पहले मैं आपको कुछ जनरल एग्जांपल्स दिखाती हूँ। I will complete this lesson by evening. तो यहाँ पे जो बाय है वो Preposition of time है, वो बता रही है कि भाई मैं ये लेसन कंप्लीट करूंगी इवनिंग तक, बाय इवनिंग यानी इवनिंग तक। Next sentence, I will be in Mumbai during weekend. अब ड्यूरिंग जो है वो Preposition of time है, वो बता रही है कि भाई वो मुंबई में, मैं मुंबई में होंगी वीकेंड के दौरान, ठीक है। तो during Preposition of time. In the same way the ambulance is coming within 5 minutes. Within क्या है? Preposition of time, जो बता रहा है कि एम्बुलेंस 5 मिनट्स के अंदर आ जाए, ठीक है। तो ये सब Preposition of time है। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम यही तीन Preposition सीखेंगे, एट, इन और ऑन, क्योंकि यही हम लोगों को कंफ्यूज करती है। So in general we use at for a precise time. तो एट हम जब यूज करते हैं जब हम किसी प्रिसाइज टाइम, स्पेसिफिक टाइम की बात कर रहे हो, जैसे कि 5:30 AM, 5:40 PM, जब ऐसे स्पेसिफिक टाइम गिवन होता है वहां हम यूज करते हैं at. In, in is used for months, years, centuries and long periods. अब अगर कोई स्पेसिफिक मंथ्स गिवन है, जनवरी, फरवरी, ऐसे कोई मंथ्स गिवन है, जब हम इन यूज करेंगे। इसी तरह से ईयर्स के लिए भी, सेंचुरीज के लिए भी, और कोई लॉन्ग पीरियड अगर गिवन है, लॉन्ग ड्यूरेशन गिवन है, जब भी हम इन यूज करते हैं। फिर है ऑन। ऑन यूज होता है डेज और डेट्स के लिए। डेज यानी मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, ऐसे डेज गिवन हो या कोई स्पेसिफिक डेट गिवन हो, जब भी हम ऑन यूज करते हैं। Now let's see some examples of all these three prepositions of time.
अब जैसे मैंने एट आपको बताया है कि हम प्रिसाइज टाइम के लिए यूज करते हैं, जैसे कि at three o'clock, at ten thirty A M, at noon, at dinner time, at bed time, ये सभी प्रिसाइज टाइम ही है। एट सनराइज, एट सनसेट या एट द मोमेंट, ठीक है। तो ऐसे एग्जाम्पल्स हैं ये एट के, जहां पे हमें एट यूज करना है। अब इनका देखते हैं। इन मैंने आपको बताया कि मंथ्स के लिए, ईयर्स, सेंचुरीज और लॉन्ग पीरियड्स के लिए। फॉर एग्जाम्पल इन मे, मे जो मंथ का नाम है मे, इन समर और इन द समर, कोई स्पेसिफिक समर की जब हम बात कर रहे हैं। इन 1990 या इन द 1990s, इसी तरह से in the next century, in the ice age, in the past और फ्यूचर, इन सभी जगहों पे हम यूज करेंगे इन। अब बात करते हैं ऑन की। ऑन मैंने आपको बताया हम यूज करते हैं स्पेसिफिक डेज और डेट्स के लिए। For example on Sunday, on Tuesdays, on six March, on twenty fifth December two thousand ten, on Christmas day, on Independence Day, on my birthday, on New Year's Eve. तो ये जो सभी हैं ये सभी स्पेसिफिक डेज या स्पेसिफिक डेट्स हैं, इसलिए हम यहाँ यूज कर रहे हैं ऑन। ठीक है स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट्स बाकी जो Prepositions हैं टाइम की उन्हें समझ लेते हैं। ड्यूरिंग, ड्यूरिंग को हिंदी में कहते हैं दौरान। तो ड्यूरिंग कहाँ यूज होता है? It is used when something happens within the time something else is happening. तो ये ड्यूरिंग यानी दौरान हम जब यूज करते हैं जब उस टाइम पर कुछ और भी हो रहा है। For example we stayed at a hotel during the conference, यानी कि हम कॉन्फ्रेंस के दौरान हम होटल में थे, राइट। तो अब देखिए स्टूडेंट्स, जब मैंने इसका ये मैं आपको हिंदी मीनिंग इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इन Prepositions को अगर हम हिंदी में समझ लेते हैं ना, इनका हिंदी मीनिंग, तो हमें यूज करना और आसान हो जाता है उसको। तो we stayed at a hotel during the conference. अब another example is I will be in Mumbai during weekend, यानी मैं मुंबई में होऊंगा वीकेंड के दौरान, ठीक है। तो ये मीनिंग होता है ड्यूरिंग का। अब नेक्स्ट Preposition है अंटिल या टिल। इसको हिंदी में हम कहते हैं तक या जब तक। तो ये, इसका मतलब होता है up to a certain time, जब हमें एक स्पेसिफिक टाइम के लिए बात करनी है तो कि उस टाइम तक जब हम ये यूज करते हैं अंटिल या till. For example we will wait till या until half past six for you, यानी हम तुम्हारी साढ़े छह बजे तक वेट करेंगे, ठीक है। तो साढ़े छह बजे तक यानी साढ़े छह बजे तक हम तुम्हारी वेट करेंगे, तो इसलिए हमने यहाँ लगाया अंटिल या टिल, कोई भी आप यूज कर सकते हैं, दोनों का मीनिंग सेम ही होता है।
Next preposition of time है फॉर, जिसको हिंदी में कहते हैं के लिए। तो फॉर हम यूज करते हैं for a period of time. जो पीरियड ऑफ टाइम है भाई, दो घंटे, तीन घंटे, छह घंटे, आठ घंटे, उस टाइम के लिए, ठीक है। For example, I am just going to bed for two hours और सो, यानी मैं सोने जा रहा हूं दो घंटे के लिए या उससे ज्यादा थोड़ा सा, तो दो घंटे के लिए, ठीक है। तो ऐसी जगहों पे हम यूज करेंगे फॉर। नेक्स्ट है सिंस, जिसे हिंदी में कहेंगे से। तो ये सिंस ये रेफर करती है to a point in time when something began. तो ये उस टाइम को रेफर करती है जब कोई चीज स्टार्ट हुई थी। फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स, आप कई बार आप रेस्टोरेंट्स में या किसी स्वीट की शॉप पे आपने शायद नीचे उनके नाम के नीचे देखा होगा सिंस नाइनटीन एटीज, सिंस नाइनटीन नाइनटीज। तो वो क्या बताता है? वो बताते हैं कि भाई जब से हमारी शॉप है, जब शुरू हुई थी और अभी तक है वो। तो इसी तरह से ये एग्जाम्पल है, the restaurant has been here since the nineteen seventies, कि ये रेस्टोरेंट नाइनटीन सेवेंटीज से है यहाँ, ठीक है। तो ऐसे जगहों पे हम सिंस यूज करते हैं। नेक्स्ट Preposition of time है फ्रॉम टू, जिसे हिंदी में कहेंगे कब से कब तक। We use this preposition to show when something starts and finishes. तो ये Preposition फ्रॉम और टू वाली हम यूज करते हैं जब हमें दिखाना है कि कोई चीज कब स्टार्ट हो रही है और कब फिनिश हो रही है। For example, her vacations will be from Monday to Thursday, यानी उसकी छुट्टियां मंडे से थर्सडे तक होंगी। तो मैंने यहाँ क्या शो करा है कि भाई वेकेशंस कब स्टार्ट हो रही हैं, मंडे से स्टार्ट हो रही हैं और थर्सडे तक हैं, ठीक है। तो ऐसी जगहों पे हम यूज करेंगे फ्रॉम टू। अब नेक्स्ट Preposition of time है अगो, जिसे हिंदी में कहते हैं पहले। We use ago to refer to how far back in time something happened. तो अगो यानी पहले यूज होता है टाइम में पीछे जाने के लिए, ये बताने के लिए कि कितने पहले कोई चीज हुई थी। For example, she left the hotel over an hour ago, यानी वो होटल से एक घंटे पहले निकली, ठीक है, अगो पहले। इसी तरह से I worked in this office ten years ago, यानी मैंने इस ऑफिस में दस साल पहले काम किया था। तो देखिए एगो हमने आवर्स के लिए भी यूज कर लिया है, ईयर्स के लिए भी यूज करा है और नेक्स्ट सेंटेंस में हम उसे यूज कर रहे हैं सेंचुरीज के लिए भी। Kings used to rule here centuries ago, यानी राजा यहाँ पे रूल करा करते थे सेंचुरीज, बहुत सेंचुरीज पहले। तो अगो हमने यूज करा आवर्स के लिए भी, ईयर्स के लिए भी, सेंचुरीज के लिए भी, टाइम में पीछे जाने के लिए यूज होता है एगो।
अब नेक्स्ट Preposition है बिफोर, जिसे हिंदी में कहते हैं पहले। We use before to refer to any time previous to a specific point in time. तो स्टूडेंट्स बिफोर हम यूज करते हैं जब कोई स्पेसिफिक टाइम है और उससे पहले हमने कुछ कर लिया है। जैसे कि she is always up before dawn, यानी वो डॉन से पहले उठती है हमेशा। डॉन यानी जो अर्ली मॉर्निंग, जिसको हिंदी में भोर भी कहते हैं। Then we left for the trip before sunset, हम ट्रिप के लिए सनसेट से पहले निकल गए। ठीक है, तो दोनों ही सेंटेंसेस में एक स्पेसिफिक टाइम गिवन है। पहले वाले सेंटेंस में डॉन, डॉन गिवन था, उससे पहले हमने कुछ काम कर लिया। सेकेंड सेंटेंस में सनसेट गिवन है, उससे पहले हमने कुछ काम कर लिया। तो ऐसी जगहों पे हम क्या यूज करते हैं? बिफोर। नेक्स्ट Preposition है बाय, जिसको हिंदी में कहते हैं तक। We use by when we want to say not later than. तो बाय हम यूज करते हैं जब हमें बताना है कि इस पर्टिकुलर टाइम के बाद ये चीज नहीं होगी, जब तक हो जाएगी ये चीज। For example, he had promised to be back by five o'clock. इसका मतलब है कि उसने प्रॉमिस किया था कि वो फाइव ओ क्लॉक तक वापस आ जाएगा। ठीक है, तो फाइव ओ क्लॉक के बाद नहीं होएगा, उससे पहले वो आ जाएगा। नेक्स्ट Preposition है आफ्टर, जिसे हिंदी में कहते हैं के बाद। We use after when we want to say later in time then. तो स्टूडेंट्स आफ्टर हम यूज करते हैं जब हमें बताना है कि कुछ हुआ है उसके बाद कुछ और हुआ है। For example, I felt relaxed after taking the medicine. अब देखिए इधर क्या हुआ है, इधर मेडिसिन ली है, उसके बाद मेरे को रिलैक्स फील हुआ। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक चीज हुई उसके बाद कुछ दूसरा हुआ। तो ऐसी जगहों पे हम यूज करते हैं आफ्टर। अब नेक्स्ट Prepositions हैं टू और पास्ट। तो ये जो दोनों Prepositions हैं स्टूडेंट्स, ये हम यूज करते हैं टाइम बताने के लिए। इंग्लिश में जब हम टाइम बताते हैं जब हम इनको यूज करते हैं, जैसे कि it is quarter to two. अब देखिए यहाँ पे Preposition लगी है टू, टी ओ। तो इस सेंटेंस का क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि टाइम क्या हो रहा है, 1:45, यानी दो बजने में 15 मिनट हैं अब। तो ये जो टू है हमने यूज करा है टाइम बताने के लिए। इसी तरह से पास्ट भी हम यूज करते हैं टाइम बताने के लिए। It is five past eight, यानी टाइम हुआ है एट फाइव, जिसे हिंदी में कहते हैं आठ बजकर पांच मिनट। ठीक है स्टूडेंट्स, तो टू और पास्ट हम टाइम बताने के लिए यूज करते हैं।
Next preposition of time है विद इन, जिसको हिंदी में कहते हैं भीतर। It refers to a span of time during which something may occur. तो विद इन ये उस टाइम को एक स्पैन, जो एक पर्टिकुलर टाइम गिवन है, उसके भीतर, उसके अंदर ही अंदर कुछ हुआ है, जब यूज करते हैं हम within. For example, you should receive a reply within 7 days, यानी कि तुम्हें 7 दिनों के अंदर इसका रिप्लाई मिलना चाहिए। तो हमने एक स्पैन ऑफ टाइम गिवन है 7 दिन, उसके अंदर रिप्लाई मिलना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये मैंने आपको समझाई है इधर Prepositions of time. अब स्टूडेंट्स हम, अ, कुछ क्वेश्चंस करते हैं। Complete the sentences with on, at, in, for, since, during और अनटिल। तो यहाँ पे मैं कुछ सेंटेंसेस दे रही हूँ, हमें उनको कंप्लीट करना है इन Prepositions की हेल्प से। पहला sentence, let's wait dash it stops raining. देखिए इसको हिंदी में समझते हैं, क्या कहता है ये, हम वेट करेंगे जब तक बारिश नहीं रुकती। ठीक है, यही सेंटेंस बनेगा ये लॉजिकली। तो जब तक की इंग्लिश क्या बताई थी, अनटिल, तो अनटिल लिख देंगे हम इधर। Next, he has been playing football dash 10 years. इसका मतलब है कि वो फुटबॉल खेल रहा है 10 साल से। से यानी क्या बताया था, सिंस। ठीक है, सिंस लिख देंगे हम। Next sentence, I saw them dash 5:30 PM. मैंने उन्हें देखा था 5:30 पीएम पर। ठीक है, अब एक एग्जैक्ट टाइम गिवन है तो इसके लिए हम यूज करेंगे at. I have been in Paris dash a week. इसका मतलब है कि मैं पेरिस में थी एक हफ्ते के लिए। के लिए यानी क्या होगा, के लिए का फॉर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो उनके जब हम हिंदी में उसको ट्रांसलेट कर लेते हैं ना तो हमें समझने में ज्यादा आसानी हो जाती है। Next sentence, I nearly fell asleep dash the meeting. यानी वो कहता है कि ऑलमोस्ट मेरे को नींद आ चुकी थी मीटिंग के दौरान। दौरान के लिए क्या यूज होता है, during. They have worked in the kitchen dash an hour. तो इसका मतलब हुआ कि वो किचन में काम कर चुके हैं एक घंटे के लिए। के लिए के लिए हम क्या यूज करते हैं, फॉर। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरह से हमने ये Preposition of time use करनी है, सेंटेंसेस को समझना है, उसके अकॉर्डिंगली ये Prepositions यूज होती हैं। अब नेक्स्ट हम सीखेंगे Preposition of movement और डायरेक्शन।
Prepositions which show movement are called preposition of movement. तो जो Prepositions movement दिखाती हैं, movement को शो करती हैं, उन Prepositions को कहते हैं Preposition of movement. ऐसी कौन सी Prepositions हैं? To, through, across, towards, around, under, over, on to, into. ये सभी मूवमेंट या डायरेक्शन शो करती हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है Preposition of movement. कुछ सेंटेंसेस की हेल्प से इसको समझते हैं। I am going to Germany next week. तो यहाँ पे Preposition है टू। ये क्या बता रही है? ये ये कह रही है कि मैं जर्मनी जा रही हूँ नेक्स्ट वीक। तो ये जर्मनी जाने की मूवमेंट को शो कर रही है Preposition to. Next sentence, the train went through the tunnel. देखिए अब ये यहाँ पे क्या Preposition है? यहाँ पे Preposition है थ्रू। ये क्या डिपिक्ट कर रही है? ये बता रही है कि ट्रेन टनल के अंदर से गुजरी। ठीक है, तो ये एक तरह की मूवमेंट बता रही है कि ट्रेन टनल के अंदर से गुजरी। The dog swam across the river. यहाँ पे Preposition है अक्रॉस, और ये क्या बता रही है? एक तरीके से ये बता रही है मूवमेंट कि भाई डॉग ने तैरकर नदी क्रॉस कर ली, नदी के पार चला गया। ठीक है, तो ये सारी Prepositions कौन सी हैं? ये हैं Preposition of movement, या हमें इनको Preposition of direction भी कह सकते हैं। अब स्टूडेंट्स, ये जितनी भी Prepositions of movement है, आइए मैं इनको आपको फिर से एक बॉक्स और बॉल की हेल्प से समझा देती हूँ। पहली Preposition है इनटू। अब मैं कहूं अगर I threw the ball into the box, तो इसका मतलब हुआ कि मैंने बॉल को बॉक्स के अंदर फेंका। तो ये जो मूवमेंट है, बॉल जब बॉक्स के अंदर जा रही है, उस मूवमेंट के लिए हम यूज करते हैं इनटू। नेक्स्ट Preposition है out, out of the box. तो ये जो मूवमेंट है ये है बॉल को बाहर लाने वाली मूवमेंट। जब बॉल बाहर आ रही है उस मूवमेंट को कहते हैं out of the box. Next Preposition है toward, toward the box. Students, toward या टुवर्ड्स हम कुछ भी यूज कर सकते हैं, दोनों का मीनिंग सेम है, बस स्पेलिंग अलग-अलग होती है। ठीक है, तो टुवर्ड्स द बॉक्स मतलब कि बॉक्स के तरफ, मैंने बॉल फेंकी और वो बॉक्स की तरफ आई, तो जब मैं यूज कर रही हूँ टुवर्ड्स द बॉक्स या टुवर्ड द बॉक्स। नेक्स्ट है अवे फ्रॉम द बॉक्स, यानी बॉक्स से जब दूर जा रही है बॉल, उस मूवमेंट के लिए हम यूज करेंगे away from the box, away.
नेक्स्ट है पास्ट द बॉक्स, यानी मैंने जब बॉल फेंकी तो वो बॉक्स के पास से गुजर कर चली गई, ठीक है, उसने बॉक्स को क्रॉस कर दिया, तो इसके लिए हमने यूज करा पास्ट। नेक्स्ट है ओवर द बॉक्स, तो ओवर Preposition है इधर, इसका मीनिंग है कि मैंने जब बॉल फेंकी तो वो बॉक्स के ऊपर से गुजर गई, ओवर द बॉक्स। नेक्स्ट है ऑन टू द बॉक्स, तो ऑन टू Preposition है, इसका मीनिंग है कि मैंने बॉल फेंकी और बॉक्स, और बॉल बॉक्स के ऊपर जाके बैठ, ठीक है, ऑन टू यानी बॉक्स के ऊपर जाके बैठ गई बॉल। नेक्स्ट है ऑफ द बॉक्स, अब जब बॉल ऊपर से नीचे गिरी तो उसको कहेंगे ऑफ द बॉक्स। इसी तरह से नेक्स्ट Preposition ऑफ movement है अराउंड, अराउंड द बॉक्स, इसका मतलब हुआ कि बॉल जो है वो बॉक्स के चारों तरफ घूम रही है, अराउंड, ठीक है। नेक्स्ट है अंडर द बॉक्स, बॉल जो है वो बॉक्स के नीचे आ गई है, ठीक है, अंडर यानी उसके नीचे। नेक्स्ट है अप, Preposition है अप, अप यानी ऊपर। अब मैं अगर कहूं अप द स्टेयर्स यानी स्टेयर्स से ऊपर की तरफ जाती हूँ। इसी तरह से है Preposition डाउन, डाउन यानी नीचे। अगर मैं कहूं डाउन द स्टेयर्स यानी स्टेयर्स से नीचे आती हूँ, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये सारी मैंने आपको समझाई है इधर Prepositions ऑफ movement. तो स्टूडेंट्स अब हम कुछ प्रैक्टिस Exercise करेंगे इन Preposition ऑफ movement के ऊपर। Complete the sentences with preposition of movement. तो यहाँ पे मैं आपको कुछ सेंटेंसेस दे रही हूँ और हमें ये डिसाइड करना है कि कौन सी Preposition इधर आए। पहला sentence, we took a boat dash the river. अब यहाँ पे ऑप्शंस हमें गिवन है अक्रॉस या टूवर्ड्स। तो सबसे पहले इसको समझिए क्या लिखा है कि हमने बोट ली रिवर पर, क्या रिवर की तरफ जाने के लिए, टूवर्ड्स यानी रिवर की तरफ जाने के लिए, या अक्रॉस यानी रिवर को पार करने के लिए। क्या आएगा इधर? अक्रॉस, राइट, अक्रॉस लिख लेते हैं इधर। Next, he goes dash theatre every night, options around और टू। अब इसका मतलब है कि वो रोज थिएटर, रोज रात को वो थिएटर जाता है, तो क्या आएगा? टू, राइट, टू आएगा इधर, अराउंड तो हो नहीं सकता, कोई थिएटर के चारों तरफ चक्कर लगाने तो जाता नहीं है वो। He goes to theatre every night. Next, she jump dash the swimming pool, options into और अराउंड। तो यानी उसने स्विमिंग पूल में जंप करी, स्विमिंग पूल के अराउंड को ही करी जंप, स्विमिंग पूल के अंदर जंप करी, तो ये Movement है तो हम यूज करेंगे इनटू।
Walk dash the street and turn left. Options out या डाउन। अब देखो आउट तो आ नहीं सकता इधर, walk out the street, street तो पहले ही बाहर है, अब और कितनी आउट होएगी वो, तो आएगा walk down the street and turn left. Next, we drove dash the tunnel. Options up या थ्रू। अब इसका मतलब है कि हमने, हम, हमने गाड़ी चलाई टनल से गुजरने के लिए, टनल से हम गुजरे, राइट? गुजरने को क्या कहते हैं? थ्रू। अप द टनल नहीं हो सकता, टनल के ऊपर कोई गाड़ी चलाई हमने, through the tunnel. I love to walk dash the sea. तो ऑप्शंस इधर है ओवर और अलोंग। अब स्टूडेंट्स अगर मैं इधर ओवर लिख दूं, I love to walk over the sea, over the sea मतलब सी के ऊपर से वॉक करना अच्छा लगता है, वो तो गलत हो जाएगा, राइट? तो क्या होगा? Along the sea, I love to walk along the sea. ठीक है। अब स्टूडेंट्स हमने ये तीनों टाइप की Preposition सीख ली है, preposition of place, preposition of time and preposition of movement. तो अब हम इन तीनों के ऊपर एक करेंगे practice exercise. Question is tick the correct preposition. Question 1 is it is 4:30 in या बाय माय वॉच। तो यहाँ पे सेंटेंस में हमें दो ऑप्शंस गिवन है, हमें बताना है कि कौन सी करेक्ट Preposition है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे ऑप्शन गिवन है इन या बाय। अब देखिए यहाँ पे होगा by my watch, it is 4:30 by my watch. इधर इन क्यों नहीं यूज होगा? क्योंकि हमने सीखा था कि इन होता है यूज, अ, सेंचुरीज, मंथ्स, ईयर्स, इनके साथ यूज होना है, होता है। और जबकि हमें बताना है कि भाई उसकी वॉच में अभी कितना टाइम हुआ है, तो हम ये यूज करेंगे by. Next, our examination is beginning at या ऑन मंडे। अब देखिए इधर मंडे एक स्पेसिफिक डे गिवन है हमें, स्पेसिफिक डेज के साथ हम क्या यूज करते हैं? ऑन। तो यहाँ हम लिखेंगे on Monday. Is someone coming on या टू डिनर। अब देखिए स्टूडेंट्स, अब कोई डिनर के ऊपर बैठने तो आ नहीं रहा, ऑन यानी जब हम बेसिकली सरफेस को टच होने वाली चीज की बात करते हैं, तो कोई डिनर पे बैठने तो आ नहीं ना, डिनर के लिए आ रहा है, तो हम यूज करेंगे to. Is someone coming to dinner. तो इसमें स्टूडेंट्स आंसर क्या होगा? इसमें आंसर होगा टू। ये तो बहुत इजी है, is someone coming to dinner. Next, the train was running on या एट फुल स्पीड। अब स्टूडेंट्स एक बात ध्यान रखिए, स्पीड के साथ हम एट Preposition यूज करेंगे हमेशा, तो इधर आएगा at, the train was running at full speed.
Next, there is a bridge on या ओवर द रिवर। अब देखिए ऑन हमने क्या सीखा था कि जब वो सरफेस को टच करता है, जब हम ऑन यूज करते हैं, तो जो ब्रिज है वो रिवर को टच नहीं करेगा, ठीक है, वो रिवर के ऊपर या ओवर, उसके ऊपर से बनता है, ठीक है। तो there is a bridge over the river Rohit. Open your book at या ऑन पेज 12। अब इधर क्या आएगा, इधर एक स्पेसिफिक पेज नंबर गिवन है पेज 12, तो हम क्या यूज करेंगे, at. Open your book at page 12। Next sentence, she is suffering from या विद फीवर। अब विद का मतलब होता है के साथ, क्या वो फीवर के साथ सफर कर रही थी या फ्रॉम जिसे हिंदी में कहते हैं से, यानी फीवर से सफर कर रही थी, है ना, ये सही है, फीवर से, तो हम इधर लगाएंगे from. Next sentence, we should always be kind on animals या to animals, to animals. Next sentence, let us sit in या under the shade of a tree. Students ये देखिए यहाँ पे ये थोड़ा ट्रिकी है। जब भी हमें शेड गिवन होगा, शेड ऑफ अ ट्री, तो उसके साथ हम हमेशा यूज करते हैं इन। याद रखिए इसको, let us sit in the shade of a tree. पर अगर मेरे को यहाँ पे शेड गिवन नहीं है, मेरे को सिर्फ ट्री गिवन है, let us sit dash the tree, तो जब मैं यूज करूंगी अंडर द ट्री, ठीक है, ये बात ध्यान रखने की है। Then the sage lived in या into a cave near mountains. अब देखिए केव क्या है, केव एक एनक्लोज्ड स्पेस है, तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, इन। इनटू नहीं आएगा, कोई इधर मूवमेंट शो नहीं हो रही है, यहाँ पे सिर्फ रहने की बात हो रही है, ठीक है, तो इन यूज करेंगे। एक और ऐसे ही मिक्स्ड Prepositions की Exercise करते हैं। Fill in the blanks with preposition. First, I shall wait for you dash the school gate. At, on या इन। अब देखिए यहाँ पे क्या गिवन है कि वो वेट करेगा कहाँ पे, स्कूल गेट, जो एक स्पेसिफिक पॉइंट है, तो हम इसके लिए क्या यूज करते हैं, एट, ठीक है। Where did you buy this cute belt dash, from, along या टू। क्वेश्चन है कि तुमने ये क्यूट बेल्ट कहाँ से खरीदी, कहाँ से, से आया है, यानी from. The ball rolled dash a hole, into, on to या एट। तो अब बॉल रोल करके कहाँ गई, होल में, होल के अंदर जाएगी वो, ठीक है, तो हम इनटू लिखेंगे। ऑन टू तो हो ही नहीं सकता, ऑन टू यानी ऊपर, होल के ऊपर कोई जाएगी बॉल।
Next, while walking dash the track I saw a boulder. Options along या अबव। अब इधर देखिए ट्रैक पे वॉक करने की बात हो रही है, ऑप्शंस है अलोंग या अबव। अब अबव, अबव तो हो गया कि ट्रैक के ऊपर मतलब उड़ते हुए, वो तो पॉसिबल है नहीं, तो हमें इधर क्या लिखेंगे? Along. Next, a car hit the dog while it was walking dash the road. ठीक है, तो इधर अक्रॉस द रोड आएगा या इन द रोड आएगा? अक्रॉस द रोड, जब वो रोड को क्रॉस कर रहा था, उसके पार जा रहा था। Next, my father accompanied me dash the pool, to या एट। अब यहाँ पे फादर, बच्चा कह रहा है कि मेरे फादर मेरे साथ, उन्होंने मुझे अकम्पनी किया पूल तक, ठीक है, पूल तक वो मेरे साथ गए, तो इधर क्या आएगा? To. My father accompanied me to the pool. Next sentence, the picture is hanging dash the wall dash the window and the door. Options on, between या एट। अब स्टूडेंट्स देखिए, पिक्चर जो है वो हैंग कर रही है कहां पर? वॉल पर। वॉल क्या है? एक सरफेस है, तो उसके लिए हम यूज करेंगे ऑन। ऑन द वॉल है। अब आगे हमें क्या गिवन है? विंडो और डोर, दो चीज गिवन है, ठीक है, तो इसमें क्या आएगा? Between. The picture is hanging on the wall between the window and the door. Next, this cover design was specially made dash him dash our school. अब एक कवर डिजाइन की बात हो रही है कि वो स्पेशली बनाया गया था, ठीक है, तो बनाया है यानी बाय हिम, और किसके लिए उसने बनाया है? स्कूल के लिए, तो क्या आएगा? For, by him for our school. Next, someone has pasted a notice dash the wall. अभी मैंने आपको बताया वॉल क्या है, एक सरफेस है, तो उसके लिए हम यूज करेंगे on. Distribute all these bananas dash the children. अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे बच्चों की बात हो रही है, सिर्फ दो बच्चों की बात नहीं हो रही, क्योंकि ऑप्शन में मेरे को बिटवीन भी गिवन है, अमंग भी गिवन है। बिटवीन होता है सिर्फ दो चीजों के लिए, दो लोगों के लिए, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे among. Distribute all these bananas among the children. ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये मैंने आपको काफी सारे इधर प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए हैं। आई एम श्योर इससे आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी Prepositions की।